Hello everyone, N N classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, recently Uttarakhand public service commission द्वारा forensic lab assistant and environment supervisor का नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था। इस बार के नोटिफिकेशन में चेंजेज ये है कि अब आपके सिलेबस में जीएस और Uttarakhand को ऐड किया गया, जिससे आपके जो फाइनल एग्ज़ाम होगा उसमें 100 क्वेश्चन में से 75 क्वेश्चन आपके टेक्निकल सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे, जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायोलॉजी के होंगे। जो रेस्ट 25 क्वेश्चन है वो आपके जीएस और Uttarakhand से पूछे जाएंगे। इसी प्रोसेस में आजकल आपको एन एन CLASSES द्वारा वीक में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथ्स के क्वेश्चन अब प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं, जिससे आपको एक इनिशियल स्टार्ट मिले और आपकी जो रुचि है वो भी बनी रहे। इन द सेम लाइन आज मैं आपको जीएस के कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा। जो क्वेश्चन मैंने प्रिपेयर करे हैं वो बाय एंड लार्ज जो आपका पाठ्यक्रम है उस पर ही आधारित हैं, और ये भी हो सकता है कि शायद कुछ क्वेश्चन जो जिन्होंने ये जिन बच्चों ने Uttarakhand पढ़ा है या जीएस पढ़ी है उनको क्वेश्चन कंपेटिवली इजी लगे, लेकिन जो आपके एग्ज़ाम का जो लेवल है और जो आपका पाठ्यक्रम है उस हिसाब से जो आपका मेन एग्ज़ाम है वहाँ पे जो क्वेश्चन है वो लगभग इसी लेवल के आए, आएंगे। तो विदाउट फर्दर डिले शुरू करते हैं। मैंने इस पेपर में 20 क्वेश्चन प्रिपेयर करें हैं, जिसमें जो आपके सिलेबस के जो टॉपिक हैं, इंडियन पॉलिटी, इतिहास, भूगोल, रीजनिंग, कंप्यूटर तथा Uttarakhand के जो भी एस्पेक्ट हैं उन सबसे क्वेश्चन डाले गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा किस देश से अपनाई गई है। क्वेश्चन इंग्लिश में है, the concept of directive principles of state policy in Indian constitution adopted from which country. आपके पास ऑप्शन है Australia, Australia, USA, Ireland and Britain. एक बार फिर से आप ऑप्शन सुनिए, Australia, USA, Ireland and Britain. अब देखिए जो ये क्वेश्चन है, आपका जो टॉपिक है इंडियन पॉलिटी, वहाँ पे एक सिलेबस में एक टर्म मेंशन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन।
भारतीय संविधान। तो भारतीय संविधान के संदर्भ में आपके जो एग्ज़ाम में है वो कई तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। भारतीय संविधान का निर्माण, भारतीय संविधान के स्रोत, भारतीय संविधान के प्रमुख भाग जिसमें अनुसूची भाग और जो अनुच्छेद है उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, या भारतीय संविधान के मूल कर्तव्य, प्रस्तावना, प्रियम्बल या जो फंडामेंटल ड्यूटी है, डीपीएसपी, इनसे संबंधित क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। तो जो भारतीय संविधान के स्रोत हैं, यानी हमने संविधान को बनाने में किस किस कंट्री की जो बेस्ट प्रैक्टिस थी उनको अडॉप्ट किया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको ये बताना है कि डीपीएसपी किस कंट्री से लिया गया है। आपको ज़्यादातर लोगों को आंसर पता होगा, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। इसका जो सही आंसर है वो आयरलैंड है। अब एक क्वेश्चन तो आपका प्रिपेयर हो गया, लेकिन अगर आपको ये पता हो कि और जो कंट्रीज़ यहाँ ऑप्शन में दी गई है, इन सारी कंट्रीज़ हमने कुछ न कुछ लिया है, तो इन कंट्रीज़ हमने क्या लिया है? जैसे ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची का कॉन्सेप्ट लिया है। समवर्ती सूची क्या होती है? इस सूची में जो भी विषय है उसमें केंद्र और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। अमेरिका से हमने फंडामेंटल राइट, जो आपके मूल अधिकार है, वो लिए उसका कॉन्सेप्ट लिया है। जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक समीक्षा, उसका कॉन्सेप्ट लिया गया है। और आपने सुना होगा पॉलिटी में एक टर्म चलती है, राष्ट्रपति पर महाभियोग, इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, उसका कॉन्सेप्ट भी हमने यूएसए से लिया गया है। आयरलैंड से डीपीएसपी के अलावा हमने जो आप नॉमिनेशन ऑफ मेंबर होता है राज्यसभा में, जो संसद का ऊपरी सदन है, वहाँ पे राष्ट्रपति द्वारा कला, विज्ञान, साहित्य, सामाजिक कार्यों में जो लोगों ने अच्छा कार्य, उत्कृष्ट कार्य किया होता है, उनको राष्ट्रपति मनोनीत करता है। ऐसे बारह सदस्यों को मनोनीत करता है। तो जो ये प्रक्रिया है, ये भी हमने ये भी हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से ली है। ब्रिटेन, जैसा कि आप जानते हैं, हमें आज़ादी ब्रिटिश राज्य से ही मिली। तो हमारी जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है या फिर जो हमारा सम, किसी कानून को पास करने का जो एक तरीका है, लेजिस्लेटिव प्रोसेस, उसके अलावा जो रूल ऑफ लॉ है, कानून का राज, कैबिनेट सिस्टम, ये सारे हमने ब्रिटेन से लिए हैं। तो अब देखिए इस एक क्वेश्चन में अगर आपको ये सब बातें पता होगी तो मेन जब आपके पास एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है तो आप इस तरीके से टैकल कर सकते हैं और आपको आपका इंटरेस्ट भी इस तरीके से बनेगा जब आपको मल्टीपल क्वेश्चन एक क्वेश्चन में करने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन का हमारा सही आंसर आयरलैंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघीय व्यवस्था में तृतीय स्तर को भारतीय संविधान में कब जोड़ा गया? इंग्लिश में क्वेश्चन है, when third tier in Indian federal system added to Indian constitution. आपके जो इंडियन पॉलिटी का सिलेबस है उसमें तीन टॉपिक लिखे गए हैं जिसमें एक पंचायती राज भी है। तो जो तृतीय स्तर है ये पंचायती राज और जो अर्बन बॉडी का एडमिनिस्ट्रेशन है उससे संबंधित ही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? कई लोगों को आप में से पता भी है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है उन्नीस सौ बयानबे। अब देखिए हम इस क्वेश्चन को किस तरीके से टैकल करते हैं और इसके अलावा आपके पास क्या-क्या इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ताकि क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाए। तृतीय स्तर क्या होता है कि भारत में 1959 से पहले तक केंद्र और राज्य इन्हीं दो द्वारा पॉलिसी का निर्माण और उनका क्रियान्वयन किया जाता था। लेकिन आपने सुना होगा 2 अक्टूबर 1959 को नेहरू जी द्वारा राजस्थान के नागौर में पंचायती राज का उद्घाटन किया गया। तो उस समय जो पंचायती राज था उसको सिर्फ किसी राज्य सरकार द्वारा कानून बनाकर पारित किया गया। तो उन्नीस सौ उनसठ से 1992 तक ज़्यादातर कंट्री के ज़्यादातर हिस्से में पंचायती राज चल रहा था, लेकिन उनको भारत के संविधान में संवैधानिक दर्जा नहीं था। तो विभिन्न कमीशनों द्वारा या कमिटीज़ द्वारा उन्हें संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश रखी गई। अंत में क्या हुआ, उन उन्नीस सौ बयानवे में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन से इनको तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान से इनको संवैधानिक दर्जा दिया गया तथा आर्टिकल 243 में ऐड किया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
Third Buddhist council held at, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई? अब जब आप देखते हैं भारतीय इतिहास तो आपके सिलेबस में प्राचीन कालीन, मध्यकालीन और आधुनिक भारत, ये तीनों मेंशन है। तो प्राचीन कालीन भारत में जैन, बौद्ध, ऋग्वैदिक, इंडस वैली सिविलाइजेशन और मौर्यन और महाजनपदास, ये ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिनसे जनरली क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो बौद्ध संगति के क्वेश्चन भी बौद्ध धर्म से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। इस क्वेश्चन में बौद्ध संगति का जो एक विशेष राजाओं द्वारा उसको संरक्षण दिया गया, तो इसके लिए भी ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ, ये इसका सही आंसर है। इसके अलावा अगर आपको ये जान, ये अगर आपको ये पता हो कि चार बौद्ध संगीति हुई थी और ये जो चारों सीरियल से लगी है सब पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी, ये इन स्थानों पे चार बौद्ध संगीति आयोजित हो गई। इसके अलावा इसमें एक क्वेश्चन और बनता है कि ये किन राजाओं के संरक्षण में हुई थी, तो उसमें आपको एक शॉर्ट सा टर्म याद रखना है, ए के ए के, यानी अजात शत्रु, कालाशोका, अशोका एंड कनिष्क। जो अशोक एंड कनिष्क, ये दो राजा भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है, इसलिए इन दो राजाओं से जुड़ी हुई जो बौद्ध संगति है उनको एग्जाम में जनरली पूछा जाता है, तो आपको ये दो याद होनी चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मुगलों की दरबारी भाषा क्या थी? What was court language of Mughal? Option है Urdu, option B Hindi, option C अरबी, ऑप्शन डी पर्शियन या फारसी। अब देखिए, अब जब मध्यकालीन भारत की बात होती है तो मुगल एक इम्पॉर्टेंट राजवंश या डायनेस्टी थी भारतीय इतिहास में, तो उनसे संबंधित चाहे उनके आर्ट एंड कल्चर से, चाहे उनके आर्किटेक्चर से या उनके एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो उसी संदर्भ में ये क्वेश्चन है कि उनकी दरबारी भाषा क्या थी। इस क्वेश्चन का सही आंसर है फारसी।
या पर्शियन। अगर आपको ये पता होता कि जो मुग़ल है वो टर्क ओरिजिन के थे, यानी टर्की कंट्री से उनका ओरिजिन था, तो क्या होता कि जो उर्दू लैंग्वेज है ये भारत में विदेशी भाषाओं और हिंदी के मिश्रण से पैदा हुई भाषा है, तो इसका काफ़ी हद तक मुग़लों के दरबार में औचित्य नहीं बनता एक दरबारी भाषा बनने का, क्योंकि ये मिश्रित भाषा भी थी। हिंदी काफ़ी समय पहले से चली जा आ रही भाषा है और जो बाहर के विदेशी राजा यहाँ पे हुए उनकी इतनी ज़्यादा प्रोफिशिएंसी इस भाषा में नहीं थी, इसलिए ये भी नहीं हो सकती थी। अब मुग़ल टर्क ओरिजिन थे, यानी अरब से उनका ऐसा इस तरीके से कोई बहुत ज़्यादा संबंध नहीं था। तो अंत में जो फ़ारसी लैंग्वेज है उसको उन्होंने अपनी कोर्ट लैंग्वेज बनाया और उस समय फारस मतलब जो प्रेजेंट ईरान है, ईरान और भारत के बीच में काफ़ी ट्रेड एंड जो मूवमेंट ऑफ पीपल, चाहे वो स्कॉलर हों, चाहे पेंटर हों, चाहे बड़े बड़े आर्किटेक्ट हों, इनका काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट थी। और मुग़ल कोर्ट में ये लोग काफ़ी इलीट क्लास यानी जो एक रू, रूलिंग क्लास होती है उसमें शामिल थे, तो इसलिए भी ये फ़ारसी भाषा को इनकी कोर्ट लैंग्वेज का दर्जा मिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में महात्मा गांधी ने अपना पहला सार्वजनिक भाषण कहाँ दिया था? Where Mahatma Gandhi gave his first public speech in India. Option है चंपारण, अहमदाबाद, लखनऊ एंड वाराणसी। अब इस क्वेश्चन में जैसे आप देखते हैं आधुनिक भारत में अगर कोई एक पर्सनैलिटी हो जो सबसे इम्पोर्टेंट है तो वो महात्मा गांधी जी हैं, और महात्मा गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन बनते आए हैं एंड बनते रहेंगे क्योंकि काफ़ी इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी है। तो अब आपको जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सबसे पहले यूपीएससी में पूछा गया, उसके बाद ये विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में कंटिन्यूस क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसी कारण आपको ये क्वेश्चन दिया गया है। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वाराणसी। कई लोग चंपारण सोच रहे होंगे, लेकिन चंपारण उनका पहला सार्वजनिक भाषण का स्थान नहीं था। चंपारण 1917 की बात है, लेकिन बनारस में 1916 में उन्होंने अपनी पहली मेजर पब्लिक स्पीच दी थी। गांधी जी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटे। 1916 में वो देश में भ्रमण कर रहे थे।
ताकि भारत को एक अच्छे से जान पाए, यहाँ की जो परिस्थिति, यहाँ की जो सिचुएशन है और जो लोगों के प्रॉब्लम समस्या है, उनको अच्छे तरीके से जान पाए, इसके लिए वो भारत भ्रमण कर उन्होंने करा। और 1917 से उन्होंने फिर जो भी सत्याग्रह हैं या पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है, उनमें उन्होंने पार्टिसिपेट करना स्टार्ट करा। परंतु 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के एक कॉन्फ्रेंस में उन्होंने एक अपनी स्पीच दी थी। इसके कारण ये क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि गांधी जी का चंपारण, अहमदाबाद जो 1918 में हुआ एंड खेड़ा जो 1917 में हुआ, इसके लिए बहुत फ़ेमस है, क्योंकि इन तीन आंदोलनों के बाद गांधी जी एक नेशनल लीडर बन के उभरे थे और इसी कारण ये फ़ेमस है। इसीलिए कई लोगों को चंपारण इसका सही आंसर लग रहा होगा, लेकिन जो गांधी जी का पहला मेजर पब्लिक स्पीच था वो दो हज़ार उन्नीस सौ सोलह में बनारस में हुआ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ज्योग्राफी से है, तो क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में कौन दक्षिण भारत की सबसे ऊँची पर्वत चोटी है? Which of the following is the highest mountain peak of South India? Option है डोडा बेटा, महेंद्रगिरी, अनाईमुड़ी एंड धूपघाट। ये भी पॉलिटी में काफ़ी पूछ, ज्योग्राफी में काफ़ी रिपीटेटिव क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आपको Uttarakhand की ज्योग्राफी का, इंडिया की ज्योग्राफी का थोड़ा सही से आइडिया हो तो आप ये क्वेश्चन काफ़ी इजीली बता सकते हैं। अब देखिए, आपने जनरली देखा होगा कि Uttarakhand या नॉर्दर्न इंडिया में जो हिमा हिमालय या जो यहाँ पे माउंटेन पीक्स है वो काफ़ी हाइट है। इवन आप देखेंगे Nanda Devi above seven thousand metre height है, और इसी तरीके से काफ़ी ऐसे माउंटेन हैं जो five thousand, six thousand, seven thousand की हाइट वाले हैं। लेकिन सा, सा, साउथ इंडिया में जो हमारे माउंटेन पीक है उनकी हाइट इतनी ज़्यादा नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है अनाईमुड़ी। अनाईमुड़ी जो वेस्टर्न घाट है, जो गुजरात से शुरू होके केरला तक एक्सटेंड होता है, उसकी एक पीक है और यही साउथ इंडिया की सबसे सबसे बड़ी पीक है। इसकी जो हाइट है वो लगभग पच्चीस सौ, छब्बीस सौ, छब्बीस सौ पचानवे मीटर है। एंड इसके जो नियर बाई जो एक पीक है डोडा बेटा, जिसको आप ऊटी नाम से भी पहचानते हैं, ये तमिलनाडु का हिल स्टेशन है।
इसकी हाइट लगभग छब्बीस मीटर है। ये भी नीलगिरी हिल्स तमिलनाडु में यहाँ पे है और जो अनाईमुड़ी है वो केरला में है। महेंद्रगिरी जो ईस्टर्न घाट है, यानी उड़ीसा से शुरू होते हुए लगभग तमिलनाडु में, यानी भारत के ईस्टर्न कोस्ट की तरफ एक डिसकंटिन्यूअस, यानी पूरा कंटिन्यू नहीं है वेस्टर्न घाट की तरह, एक माउंटेन पीक है और ये सबसे हाईएस्ट है, लेकिन इसकी ऊंचाई काफ़ी कम है, 1501 मीटर। धूपगढ़ मध्य प्रदेश के विंध्या रेंज, विंध्या रेंज की एक पिक है और जिसकी जो हाइट है वो लगभग 1350 मीटर है। तो आप देख रहे हैं कि जो साउथ या जो आफ्टर सेंट्रल इंडिया है वहाँ पे जो माउंटेन पीक है उतनी हाई नहीं है जितनी नॉर्दर्न इंडिया में है, ठीक है। तो आपके जो ये क्वेश्चन का जो आंसर है वो अनाईमुड़ी है, क्योंकि इसकी हाइट सबसे ज़्यादा है छब्बीस सौ पचानवे मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ज्योग्राफी से ही है। क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में एससी की जनसंख्या सबसे अधिक है? According to 2011 census, which of the following states highest SC population? आपके ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एंड बिहार। अब आप में से कई लोग कंफ्यूज हो रहे हैं क्योंकि उसमें जो एक मेजर नाम है जिस स्टेट का वो नहीं है, जिसको यूपी ज़्यादातर लोगों को पता होता है। यूपी में सबसे ज़्यादा शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन है। अब ये क्वेश्चन इसलिए भी पूछा गया, आप अपने ज्योग्राफी का सिलेबस देखोगे तो वहाँ पे पॉपुलेशन एंड डेमोग्राफी एक यानी आपकी जनसंख्या एंड जननांकी उससे रिलेटेड टॉपिक मेंशन है। तो आपको जो 2011 की जनगणना है उससे संबंधित जो फैक्ट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट, वो ज़रूर पता होनी चाहिए एग्जाम के कॉन्टेक्स्ट में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है वेस्ट बंगाल, क्योंकि उत्तर प्रदेश के बाद अगर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहीं पे शेड्यूल कास्ट की है तो वो वेस्ट बंगाल है। ये सेकेंड नंबर पे है। थर्ड नंबर पे है बिहार की, फोर्थ नंबर पे तमिलनाडु की एंड फिफ्थ नंबर पे आंध्र प्रदेश की। तो आपको जो पहले किसी जो मेजर पॉपुलेशन, चाहे वो टोटल पॉपुलेशन है या किसी स्पेसिफिक कैटेगरी की पॉपुलेशन है, वो आपको पहले दो तीन ज़रूर पता होने चाहिए ताकि आप एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए तो आप बहुत ईजीली उस क्वेश्चन को टैकल कर पाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? Article 280 of Indian constitution is related to. तो इसमें डायरेक्ट अगर आपको आर्टिकल याद है तो उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन है आपके सामने कंटीजेंसी फंड, आकस्मिक निधि, फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग, फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल और ऑप्शन डी है इंटर स्टेट काउंसिल, अंतर्राज्यीय परिषद। अब इस क्वेश्चन में अगर आपको आर्टिकल याद है तो आपके लिए बहुत ही मतलब केक वॉक क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप इसको कर लोगे। इस क्वेश्चन का सही आंसर है फाइनेंस कमीशन। फाइनेंस कमीशन राज्य और केंद्र के बीच जो टैक्स कलेक्शन है उसके डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला डिसाइड करता है। इसको प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है और ये हर पाँच साल में बनाया जाता है। तो ये आर्टिकल 280 फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड है। अब आपको अगर और भी आर्टिकल पता होंगे तो आपके लिए ये चीज़ें फिर एग्जाम में एलिमिनेशन करने में और किसी क्वेश्चन के आंसर में पहुँचने में बहुत आसान रहता है। कंटीजेंसी फंड, आकस्मिक निधि, यह आर्टिकल 267 से रिलेटेड है। वित्तीय आपातकाल, यह आर्टिकल 360 से रिलेटेड है। प्रेसिडेंट कंट्री की वित्तीय स्थिति खराब होने की हालत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा करते हैं। और इसका क्वेश्चन एक और है कि भारत में कभी भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया। एक क्वेश्चन आपका ये और है, अंतर्राज्यीय परिषद, इसका आर्टिकल है 263। यहाँ पे जनरली बच्चे या आप लोग कंफ्यूज होते हैं आर्टिकल 263 और 262 के बीच में। जो अंतर्राज्यीय परिषद है वो दो में और दो सौ बासठ में दो राज्यों के बीच में जो रिवर का डिस्प्यूट है उसके रिगार्डिंग संबंधित जो प्रावधान है, इंटर स्टेट रिवर डिस्प्यूट से रिलेटेड जो मैटर है वो आर्टिकल 262 के थ्रू मतलब ट्राइब्यूनल यानी प्राधिकरण बना के संपादित करे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पश्चिम पश्चिमी भारतीय तट का प्रमुख बंदर बंदरगाह है? Which of the following is a major port of western Indian coast? Option है A Chennai, B Paradip, C Tuticorin and D Mangaluru. तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट का है, यानी इस तट का, ये पश्चिमी तट है, इनमें से कौन से बंदरगाह। अगर आपको इन सिटीज़ या जो मेजर पोर्ट सिटीज़ है इनकी लोकेशन पता होगी तो आपके लिए क्वेश्चन काफ़ी आसान रहेगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है मंगलुरु। मंगलुरु कहाँ है? कर्नाटक में। कर्नाटक भारत के वेस्टर्न कोस्ट में है।
तो मंगलुरु कर्नाटका में है। अब जो बाकी जो तीन जो मेजर पोर्ट है, इंडिया में तेरह मेजर पोर्ट है, जो बाकी तीन मेजर पोर्ट है वो कहाँ कहाँ है? चेन्नई तमिलनाडु की राजधानी, चेन्नई लगभग यहाँ पोर्ट है। तूतीकोरिन भी ईस्टर्न साइड में यहाँ पोर्ट है। एंड पारादीप उड़ीसा, उड़ीसा का पोर्ट है जो यहाँ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो मंगलुरु है, क्योंकि सिर्फ मंगलुरु एक ऐसा पोर्ट है जो इन चार ऑप्शन में जो भारत के पश्चिमी तट पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है और बहुत ही जनरल क्वेश्चन है, आप लोगों के सामने से काफ़ी टाइम गुजरी होगी ये चीज़ कि ईमेल में बीसीसी का क्या मतलब होता है। In email what does BCC stands for? Option A है blank carbon copy, option B है blind carbon copy, option C है bold carbon copy and option D none of these. तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। आप में से काफ़ी लोगों को इसका आंसर पता होगा और इसका सही आंसर है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अब देखिए, जैसे आपने कभी मेल खोला होगा तो वहाँ पे एक टू होता है, एक सी सी होता है और एक बी सी सी होता है। टू में जो आपका मेजर सेंडर होता है वहाँ आप उसका एड्रेस, ईमेल एड्रेस लिखते हैं। सी सी यानी कार्बन कॉपी। अगर वो मेल आपको किसी और को भेजना है तो वहाँ पे आप ये लिखते हो। लेकिन ब्लाइंड कार्बन कॉपी में आप वो मेल लिखते हो क्योंकि जब भी आप मेल ये आप भेजोगे दो लोगों को, ए को और बी को, इन दो को जब मेल रिसीव होगा तो इन्हें पता रहेगा कि ये मेल मेरे अलावा ए को भी भेजा गया है, बी को ये पता रहेगा और बी ए को ये पता रहेगा कि मेरे अलावा ये मेल बी को भेजा। सपोजिबली आप बी सी सी करते हो सी को, तो ए और बी को कभी भी पता नहीं चलेगा कि ये जो मेल है ये सी को भी गया है, क्योंकि ये ब्लाइंड कार्बन कॉपी है और ये जनरली ऑर्गेनाइजेशन में करा जाता है। तो ये एक कंप्यूटर का क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है और आपके सिलेबस में नेशनल करंट अफेयर्स मेंशन। भारत के प्रधानमंत्री ने हाल में ही बैस्टिल दिवस परेड में भाग लेने के लिए किस देश का दौरा किया? Prime Minister of India recently visited which country to attend Bastille Day parade? आपके ऑप्शन हैं USA, option B UAE, option C France, option D Australia. अब आप, आप देखोगे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2023 में इन चारों देशों का दौरा किया था, लेकिन बैस्टिल दिवस परेड में भाग लेने के लिए किस देश का दौरा किया था? तो सही आंसर है फ्रांस। जो फ्रांस का दौरा है वो लगभग अभी जुलाई में किया गया था और जुलाई में ये हुआ है लगभग 13 से 15 जुलाई के बीच में।
इसके दौरान भारतीय एक उस बैस्टिल डे परेड में एक इंडियन कंटीजेंट भी गया था परेड में शामिल होने के लिए। जब मोदी जी फ्रांस से लौट रहे थे, उसके बाद वो यूएई भी गए, तो यानी इसी दौरान ये यूएई भी गए और वहाँ पे कुछ यूपीआई से रिलेटेड एंड अदर एस्पेक्ट से लेकर उन्होंने एमओयू या डील वगैरह साइन करी। साल के शुरुआत में या मई आ, मई के महीने में मोदी जी ऑस्ट्रेलिया गए थे। ऑस्ट्रेलिया कब गए थे? पहले जी सेवन की मीट के लिए ये जापान गए थे। वहाँ से लौटते वक्त ये पैसिफिक आइलैंड के कुछ कंट्रीज़ में गए, जहाँ इन्हें आ, किसी कंट्रीज़ द्वारा स्टेट ऑनर भी दिया गया। उसके बाद ये ऑस्ट्रेलिया गए थे। ये है लगभग ट्वेंटी थर्ड मई को 2023 में, और इसी साल 2021 से 23 जून को मोदी जी यूएसए भी गए थे। 21 जून को कौन सा दिवस होता है आप लोग कमेंट में बताएंगे। और इस दिवस की एक इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए मोदी जी यूएन भी गए थे। तो 21 जून को कौन सा डे होता है आप लोग कमेंट में बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2021 के गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इंग्लिश में क्वेश्चन है, which of the following was conferred with Gandhi peace prize for the year 2021? आपके ऑप्शन है एकल अभियान ट्रस्ट, ऑप्शन बी है गीता प्रेस, ऑप्शन सी है सुलभ इंटरनेशनल एंड ऑप्शन डी है अक्षय पात्र फाउंडेशन। इस क्वेश्चन से याद आया, आपके लिए एक होमवर्क है, आपको ये बताना है कि Uttarakhand के किस व्यक्ति को या किस ऑर्गेनाइजेशन को गांधी शांति पुरस्कार मिला है और कब मिला है। इस क्वेश्चन का 2021 में गांधी शांति पुरस्कार का सही आंसर है गीता प्रेस। अभी जून 2023 में 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार का घोषणा हुई। और जो ये बाकी और और ऑर्गेनाइजेशन है, इनको भी इससे पहले गांधी पीस प्राइज़ दिया गया है। Sulabh international and Akshaya Patra foundation को 2016 में मिला है और एकल अभियान ट्रस्ट को 2017 में दिया। आपको ये ईयर याद नहीं रखने, बस आपको जनरली पता होना चाहिए कि ये क्या है और क्या काम करते हैं और इनको गांधी पीस प्राइज़ मिला है या नहीं मिला है। कई बार ऑप्शन में, एलिमिनेशन में। सुलभ इंटरनेशनल जो आपने देखा होगा सिटीज़ में जो पब्लिक टॉयलेट एंड सैनिटेशन का ये काम करते हैं और पब्लिक हेल्थ के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया। अक्षय पात्र फाउंडेशन, आपने इस्कॉन का नाम सुना होगा, उसका एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो मिड डे मील से रिलेटेड गवर्नमेंट को हेल्प प्रोवाइड करता है। Ekal Abhiyan trust central India, Jharkhand, Chhattisgarh etcetera में एजुकेशन में काम करता है। तो इन सभी ऑर्गेनाइजेशन को 2017 या 2016 में गांधी शांति पुरस्कार मिला है। गीता प्रेस गोरखपुर में स्थित है और इसको 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार मिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब आपके Uttarakhand के क्वेश्चन स्टार्ट है। Uttarakhand में इतिहास, Uttarakhand का भूगोल, Uttarakhand की जो इकोनॉमी है उससे रिलेटेड टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है। एंड इतिहास में भी मध्यकालीन इतिहास और जो प्राचीन कालीन इतिहास एंड आधुनिक इतिहास, ये तीनों मेंशन है। तो ये जो दो हज़ार अट्ठारह सौ चार, अट्ठारह सौ चार का जो युद्ध है, ये एक काफ़ी इम्पोर्टेंट इवेंट है Uttarakhand के कॉन्टेक्स्ट में। तो इसमें ये पूछा गया है कि 1804 में गोरखों के आक्रमण के समय गढ़वाल के राजा थे। Who was the king of Garhwal at the time of Gorkha invasion in 1804? अब आप देखिए कि 1790 में गोरखा ने कुमाऊं पे तो राज कर लिया था, उसके बाद उन्होंने गढ़वाल पे भी आक्रमण करा। तो 1804 में जो Uttarakhand के गढ़वाल के जो राजा थे वो थे प्रद्युमन शाह। प्रद्युमन शाह के साथ 1804 में खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ और वो वीरगति को प्राप्त हुए। उसके बाद 10 वर्ष, लगभग दस, साढ़े दस वर्ष गोरखों का शासन रहा और 1815 से संगोली की संधि के बाद अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन तक सुदर्शन शाह टिहरी के राजा बने। नरेंद्र शाह लगभग 1913 से 1946 तक टिहरी नरेश रहे। एंड महीपति शाह ये जो Uttarakhand के राजा थे, या मतलब ये ये कह कहेंगे कि गढ़वाल के जो ये राजा थे, ये 1620 से लगभग 1640 तक रहे। ठीक है, तो जब गोरखों का आक्रमण हुआ तो प्रद्युमन शाह उत्तर गढ़वाल के राजा थे। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुमाऊं परिषद का प्रथम सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? इसके ऑप्शन है हल्द्वानी, काशीपुर, कोटद्वार एंड अल्मोड़ा। आपने जब उत्तराखंड का इतिहास पढ़ा होगा या आप पढ़ोगे तो उसमें कुमाऊं परिषद का महत्वपूर्ण स्थान आता है, क्योंकि इन्होंने कुमाऊं क्षेत्र में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जन आंदोलन, लोगों को जागरूक करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण कदम उठाए एंड बहुत सारी सभाएं भी आयोजित की। तो इसी क्रम में इनका जो पहला जो सम्मेलन था वो कहाँ आयोजित किया था? तो इनका जो पहला सम्मेलन आयोजित हुआ था वो हुआ था अल्मोड़ा में 1917 में। इसी के साथ साथ इनका जो सेकंड सम्मेलन आयोजित हुआ था ये हुआ था हल्द्वानी में, थर्ड हुआ था कोटद्वार में एंड फोर्थ हुआ था काशीपुर में। एंड 1916 में कुमाऊं परिषद बनी और 1926 में इसका कांग्रेस में विलय हो गया। तो इस दौरान इन्होंने जन चेतना एंड राजनीतिक बढ़ावा देने के लिए लोगों के बीच में काफ़ी कार्य किया और कुमाऊं परिषद का उत्तराखंड में स्वतंत्रता संग्राम के दौरान एक महत्वपूर्ण योगदान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा जनजातीय समूह क्या है? आपके पास ऑप्शन है Raji, option B Tharu, option C Jaunsari and option D Bhotia. तो आपके सिलेबस में कास्ट एंड ट्राइब एक टॉपिक लिखा है, तो उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर पढ़ने चाहिए। और उत्तराखंड में ये देखा गया है कि आपको ट्राइब से रिलेटेड क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं एग्जाम्स। तो अब आपको उत्तराखंड की पांच जो जनजाति है उनके बारे में पता होना चाहिए। चार के नाम तो यहाँ मेंशन है, इसके अलावा एक बोक्सा है, वो भी एक उत्तराखंड की इम्पोर्टेंट जनजाति है। तो उत्तराखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजातीय समूह, उसका आंसर है जौनसारी, क्योंकि जो थारू है वो पहले नंबर के, फर्स्ट नंबर ऑफ मतलब लार्जेस्ट नंबर ऑफ जनजातीय समूह है। तो और उसके बाद जो जौनसारी है वो सेकंड लार्जेस्ट है, भोटिया थर्ड, Buxa fourth and Raji fifth. और इसके साथ साथ जब आप पढ़ोगे तो आपको इनका डिस्ट्रीब्यूशन भी पता होना चाहिए कि किस ज़िले में ये लोग ज़्यादातर पाए जाते हैं, क्योंकि इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक फिक्स प्रोपोर्शनेट में है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए क्योंकि इससे रिलेटेड भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। और Uttarakhand के एग्ज़ाम्स में ये देखा गया है कि जनजाति एक इम्पोर्टेंट टॉपिक रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कुमाऊं क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा आभूषण कान में पहना जाता है? ऑप्शन है हंसुली, पौटा, तुग्यल एंड बुलाक। अब आप सिलेबस देखोगे तो उसमें वस्त्र और आभूषण ये एक टॉपिक मेंशन है, तो इससे रिलेटेड आपको जो कुछ तो आप लोगों को पता ही होते हैं, लेकिन जो कुछ यूनिक हैं जिनके बारे में आपको नहीं पता होता उसके बारे में एक बार रीडिंग कर लोगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपके लिए एक मार्क सिक्योर करना काफ़ी आसान हो जाता है। तो इसका जो सही आंसर है कि कान में पहने जाने वाला आभूषण वो है तुग्यल। इसके अलावा जो ये बाकी ऑप्शन है, हंसुली, हंसुली गले में पहनी जाती है, पौटा पैर में और बुलाक नाक में। तुग्यल कान में पहना जाने वाला आभूषण है। तो आठ दस आभूषण हैं जो मेजर, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है या इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन Uttarakhand की ज्योग्राफी किससे। Western Ramganga is tributary of which major river? पश्चिमी रामगंगा किस प्रमुख नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन है गंगा, अलकनंदा, काली या इनमें से कोई नहीं। अब आप Uttarakhand की मैप को देखेंगे तो आपको पूर्वी रामगंगा और पश्चिमी रामगंगा दिखाई देगी। ये क्वेश्चन इसीलिए पूछा गया क्योंकि जनरली लोग पूर्वी रामगंगा और पश्चिमी रामगंगा में कंफ्यूज होते हैं। तो जो पूर्वी रामगंगा है वो काली की सहायक नदी है, लेकिन जो पश्चिमी रामगंगा है वो गंगा की सहायक नदी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? गंगा, क्योंकि पश्चिमी रामगंगा दूधातोली श्रृंखला से निकलकर कन्नौज में गंगा से मिलती है। तो ये जो सहायक नदी है ये गंगा की है। पूर्वी जो रामगंगा है वो काली की सहायक नदी है, इसलिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अलकनंदा और भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा का निर्माण करते हैं, ये आप ऑप्शन में बताएं, कमेंट में बताएं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना में Uttarakhand के किन दो जिलों में नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दर्ज दर्ज की गई थी?
ऑप्शन है टिहरी पौड़ी, नैनीताल पौड़ी, पौड़ी अल्मोड़ा, अल्मोड़ा एंड टिहरी। तो जब आप देखेंगे सिलेबस में डेमोग्राफी या जननांकी डिस्ट्रीब्यूशन, ये एक टॉपिक मेंशन है, क्योंकि उत्तराखंड में एक पलायन प्रमुख समस्या है। तो कुछ जिलों में हमारे 2011 के दौरान ऋणात्मक दर थी। वो ऋणात्मक दर किन जिलों में थी, आपको सही आंसर बताना है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है पौड़ी एंड अल्मोड़ा। ये दो जिले ऐसे थे जिनमें ऋणात्मक दर दर्ज की गई थी। अल्मोड़ा की जो पौड़ी और अल्मोड़ा, पौड़ी की जो दर थी, ऋणात्मक दर थी, वो थी minus one point four one and Almora की थी minus one point two eight. इसका क्या मतलब हुआ है कि 2001 के रिस्पेक्ट में 2011 में जब जनगणना की गई तो इन दो जिलों में जनसंख्या कम पाई गई 2001 के रिस्पेक्ट में, इतनी कम परसेंटेज में, इतनी कम जनसंख्या। इसके अलावा जो टिहरी है, इसकी जनसंख्या में बहुत ही कम वृद्धि हुई थी, लगभग दो दशमलव तीन पाँच परसेंट। बाकी ज़िलों में तो वृद्धि हुई थी। तो आपको जो जनसंख्या वृद्धि है या ऋणात्मक या धनात्मक दर है, ये जनरली क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। एंड पलायन के कारण ये दो जिलों का ऋणात्मक जनसंख्या जो वृद्धि दर है उसके कारण ये न्यूज में भी रहते हैं और जनरली एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उत्तराखंड का होप पोर्टल किससे संबंधित है? Hope portal of Uttarakhand is related to शिशु मृत्यु दर में सुधार, बालिका शिक्षा, रोजगार या बागवानी सुधार। अब आप होप का हिंदी अर्थ लगाएंगे तो वो होता है आशा। आशा तो हमको उत्तराखंड में ये चारों पैरामीटर को इम्प्रूव करने की है कि हम इनको इम्प्रूव करेंगे, लेकिन जो ये होप पोर्टल है ये इनमें से किसी एक जो पैरामीटर है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा है। तो इसका फुल फॉर्म है हेल्पिंग आउट पीपल एवरीवेयर। तो ये जो होप पोर्टल है ये रोजगार से संबंधित है। उत्तराखंड सरकार ने रोजगार से संबंधित पंजीकरण के लिए होप पोर्टल का गठन किया था। ठीक है, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये अंतिम क्वेश्चन है आपका और ये आपके सिलेबस में रीजनिंग भी मेंशन है। इसके लिए एक सीरीज का क्वेश्चन पूछा गया जो काफ़ी आसान है, तो आप इस सीरीज को पूरा करें और देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर पाते हैं।
जब भी जनरली आपके एग्ज़ाम्स में सीरीज का क्वेश्चन आए तो plus and minus and multiply ये तीन इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं। तो आप इन जो जो भी टर्म्स दी गई है उनके बीच का जो वैल्यूज़ है उनको ज़रूर लिखें, क्योंकि इससे क्वेश्चन आपका काफ़ी आसान हो जाएगा और आपको एक पैटर्न भी मिलेगा। जैसे यहाँ पे कितना फाइव का प्लस है, यहाँ पे कितने का है सेवन का प्लस, यहाँ पे कितने का है नाइन का, एंड यहाँ पे इलेवन का। तो आपको क्या आ रहा है कि सारे ऑड नंबर हैं या हर दो नंबर की बढ़ोतरी हो रही है अगले नंबर में। तो इसके बाद यहाँ पे तेरह की बढ़ोतरी होगी, तो तैंतीस और तेरह छियालीस इस क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए एंड इस क्वेश्चन का आंसर है बी। तो जनरली ये ट्वेंटी क्वेश्चन आपके कंप्लीट हुए हैं। हो सकता है काफ़ी लोगों को लगभग सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, लेकिन कुछ लोगों के लिए जीएस थोड़ा नया है तो उन्हें आपको हिम्मत नहीं आ रही है। आप धीरे धीरे करके ज़रूर जब तक हमारा एग्ज़ाम होगा हम इस सिलेबस को कंप्लीट करेंगे एंड पूरी कोशिश करेंगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर जीएस में भी सिक्योर करने का कोशिश करेंगे। लास्ट में मैं आप लोगों को एक सजेशन देना चाहूँगा कि अभी के लिए आप जीएस और उत्तराखंड में क्या करें, क्योंकि जैसे बैच शुरू होने में कुछ समय है या एक आध हफ्ते में शुरू होगा, लेकिन आप अपने स्तर पे जीएस को इम्प्रूव करने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। पहला है previous year question. Uttarakhand public service commission द्वारा पिछले एक डेढ़ वर्ष में, यानी 2021 में नोटिफिकेशन शुरू हुए थे, तो अक्टूबर से इनके एग्ज़ाम साइकिल शुरू हुई थी, अक्टूबर 2021 से। उसके बाद के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं ऑब्जेक्टिव टाइप जीएस के, उनको आप डाउनलोड करके उनको अपने आप से करेंगे, क्योंकि आप जनरली बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और क्वेश्चन जब भी आपने पेपर देखा होगा तो क्वेश्चन रिपीट होते हैं एग्ज़ाम में। तो आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है इनको थॉरोली करना है, क्योंकि एक क्वेश्चन होता है उसमें चार ऑप्शन होते हैं। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो उसके अलावा जो बाकी ऑप्शन है उनको भी आप चेक कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका जो नॉलेज होगा वो बढ़ेगा। तो अभी आप ये काम ज़रूर करिए। इसके अलावा जहाँ तक बुक है उत्तराखंड के लिए परीक्षा वाणी, वाणी एक अच्छी बुक है जिसमें Uttarakhand के ज़्यादातर टॉपिक बहुत अच्छे से कवर हैं, लेकिन इस बुक में आपकी हिस्ट्री सही से नहीं होती, तो उसके लिए एक बी एस नेगी की वन लाइनर बुक आती है। आप इन दोनों में से एक बुक ले लें जिससे आपका Uttarakhand कवर हो जाएगा। और आज जैसे आजकल ग्रे जो जनरल जीएस का जो एग्ज़ाम है वो नहीं है, तो आप अपने जो कोई फ्रेंड है, आपका कोई रिलेटिव है, उससे ये बुक कुछ टाइम के लिए आप ले सकते हैं। उसके अलावा आप जीएस के लिए लूसेंट एक सफिशिएंट बुक है, एंड या तो आप लूसेंट जो नई बुक है वो ले लीजिए, या जो ऑब्जेक्टिव है वो लीजिए अगर आपके पास रेफरेंस बुक ऑलरेडी है। तो ये दो बुक से आपका बाय एंड लार्ज ज़्यादातर आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। उसके अलावा जो आपको क्लास में पढ़ाया जाएगा वो भी आपके डेफिनेटली हेल्प करेगा। इसके अलावा आप आजकल क्या कर सकते हैं कि थोड़ा सा समय दें और ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखो इस आपके एग्ज़ाम में दो तरीके के लोग हैं। पहले जिनकी जीएस अच्छी है एंड सेकंड जिनकी जीएस जो टेक्निकल ही पढ़ते आ रहे हैं उनकी जीएस उतनी अच्छी नहीं है। GS strong and GS weak, ये जो साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं उनके। जिनका जीएस स्ट्रॉन्ग है उनको टेक्निकल पढ़ना है और टेक्निकल 75% है, तो अपना ज़्यादातर समय टेक्निकल पढ़ने में लगाएंगे। वो जीएस को बहुत ही माइन्यूट टाइम देंगे, लगभग 80% समय अपना जी 80 टू 90% टाइम अपना टेक्निकल पढ़ेंगे और जो रेस्ट 10 से 15% समय वो आप अपना जीएस को रिवाइज करेंगे। लेकिन जो साइंस वाले हैं और उनके साइंस अच्छे स्तर के है, फॉरेस्टर के एग्ज़ाम में आप लोगों का अगर प्रदर्शन अच्छा है तो आप लोग 60% अपना टेक्निकल को रिवाइज करते रहें, 60% टाइम, एंड 40% आप जीएस को ज़रूर दें, ताकि कुछ समय तक आप, कुछ समय के बाद आपकी जीएस एक इम्प्रूव हो जाए। तो आप अगर ये स्टेप कर लेंगे तो मुझे पूरी आशा है कि आपकी जीएस भी अच्छी हो जाएगी। और सबसे इम्पोर्टेंट आपका जो 75% है उस पर आपने फोकस करना है। जीएस से आपकी मतलब सर्टेनिटी हो जाएगी कि आपकी जॉब सिक्योर हो जाएगी, लेकिन जो जॉब सिक्योर करने का जो बेसिक फॉर्मूला है वो आपके 75% में, क्योंकि जीएस का सिलेबस बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, लगभग 10 सब्जेक्ट इसमें मेंशन है। लेकिन आप अगर आपका टेक्निकल ठीक है तो आप 40% टाइम जीएस को देके आप ये कवर कर सकते हैं। और जब जो भी आपको टेस्ट करवाए जाते हैं उसकी एक कॉपी बना लीजिए, उसमें जो क्वेश्चन लिखे हैं, अगर तो क्वेश्चन आपको आता है तो आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो एक कॉपी बनाते चलिए। लगभग आफ्टर वो टू थ्री मंथ उसके बाद आपके पास लगभग तीन चार हज़ार क्वेश्चन का एक कलेक्शन होगा। क्योंकि जैसे आपने, मैंने देखा आपने D S D P S P वाले क्वेश्चन में या और भी क्वेश्चन में सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं, उसके अलावा और भी ऑप्शन के थ्रू भी नए नए क्वेश्चन जनरेट हो रहे हैं, तो आप लिखें अगर आपको नहीं आता। तो इससे क्या होगा, आप एक लंबा चौड़ा कंपाइलेशन बन जाएगा और जब एग्ज़ाम होगा आप उसको रिवाइज़ करोगे तो डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। तो इसी के साथ चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए bye, thank you so much.